अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं अखंड मंथन समाचार। भारत के लिए भविष्यवाणियां WEBSERIES में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। इस WEBSERIES में हम भारत के लिए पूर्व में की गई संतों महात्माओं की भविष्यवाणियों के माध्यम से आने वाले भारत के भविष्य का वर्णन करेंगे। अभी तक हमने आपको फलित ज्योतिष के माध्यम से भारत के भविष्य की एक झांकी प्रस्तुत की है, किंतु आज देखिए भारत ही नहीं बल्कि संसार के आध्यात्मिक महापुरुषों ने भारत को लेकर क्या कहा है। क्या भारत ही भविष्य में संसार का निर्माता होगा और क्या एक बार पुनः यहीं की धरती पर ईश्वर का अवतार होगा? ऐसे तमाम प्रश्नों का उत्तर खोजती हमारी विशेष WEBSERIES भारत का भविष्य। भारत के महान संत एवं गायत्री पीठ के संस्थापक पंडित श्रीराम शर्मा आचार्य ने ऐसे आध्यात्मिक पुरुषों की खोज की है जिन्होंने भारत के भविष्य को स्वर्णिम बताया है। ये भविष्यवाणियां उन्होंने अपने दिव्य ज्ञान के माध्यम से की हैं। तो आइए अब आपको बताते हैं कि वे कौन सी भविष्यवाणियां हैं और उसमें भारत के भविष्य का कैसा वर्णन किया गया है। पहले आपको वे भविष्यवाणियां दिखाते हैं जो पूर्व में सत्य हो चुकी हैं। जैसे कि महर्षि अरबिंदो ने उन्नीस सौ उनतालीस में ही कहा था कि भारत को आठ वर्ष पश्चात स्वतंत्रता मिलेगी, किंतु बहुत शीघ्र ही भारत दो भाग में विभाजित हो जाएगा। इसी प्रकार महर्षि विश्वरंजन ब्रह्मचारी ने कहा था कि शास्त्री जी एक दिन प्रधानमंत्री बनेंगे, किंतु वे बहुत कम समय के लिए पद पर रहेंगे एवं भारत के बाहर उनकी मृत्यु होगी। इसी के बाद किसी महिला को भारत का प्रधानमंत्री बनाया जाएगा। ब्रह्मचारी जी ने पूर्वी पाकिस्तान के विभाजन की बात भी कही थी और उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध में पूर्वी पाकिस्तान विभाजित होकर बांग्लादेश बना। उन्होंने ये भी कहा था कि सत्तर के दशक में भारत को भूख और बेहाली से गुजरना होगा, अकाल एवं बाढ़ से सारा भारत त्राही त्राही करेगा और इसी दशक में भारत को अकाल एवं भुखमरी एवं बाढ़ जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ा था। उन्होंने बहुत पहले ही ये भी कहा था कि भारत को पाकिस्तान एवं चीन से संयुक्त रूप से युद्ध करना होगा, किंतु इसके बाद भी भारत प्रगति के मार्ग पर निरंतर आगे बढ़ता रहेगा। शास्त्री जी की मृत्यु ताशकंद समझौते के दौरान हुई और उसी के पश्चात स्वर्गीय श्रीमती इंदिरा गांधी भारत की प्रधानमंत्री बनी। ये सभी भविष्यवाणियां उन्होंने जो की थी वे सत्य सिद्ध हुई। इसी प्रकार गोपीनाथ शास्त्री ने भारत के भविष्य का आकलन करते हुए कहा था कि एक दिन वो भी आएगा जब भारत में भूविज्ञान के क्षेत्र में बहुत प्रगति होगी एवं भारतीय आध्यात्म पूरे संसार में छा जाएगा। उनका कहना था कि भारत का वैदिक ज्ञान पूरे संसार में फैलेगा और संसार भारत का लोहा मानेगा। उन्होंने ये भी कहा था कि आगामी वर्षों में भारत के वैज्ञानिक उस तकनीकी को विकसित कर लेंगे जिसके आधार पर वे अग्नि, वायु एवं पानी को अपनी इच्छा अनुसार बनाना आरंभ कर देंगे। यही नहीं, भारतीय उस स्थिति में भी पहुंच जाएंगे कि वे मृत व्यक्तियों से भी संपर्क स्थापित कर लेंगे।
दिव्य दृष्टा रोमन रोलांड की क्या भविष्यवाणी है, आइए अब आपको ये भी बताते हैं। दिव्य दृष्टा रोमन रोलांड ने कहा था कि एक दिन सफेद सभ्यता का बड़ा भाग नष्ट हो जाएगा और फिर एक नवीन सभ्यता का जन्म होगा। रोमन ने उस समय भारतीय संस्कृति के संसार भर में छा जाने का संकेत किया था। कोरोना के पश्चात जिस प्रकार से भारतीय मंत्रों, अभिवादन की नमस्कार शैली पूरे विश्व में अपना रही है, यही संकेत है कि आगामी वर्ष में भारतीय संस्कृति पूरे विश्व में फैल जाएगी। रोमन ने यह भी कहा था कि एक दिन भारतीय धर्म विश्व धर्म की श्रेणी में स्थापित होगा और इसे पूरे विश्व का समर्थन मिलेगा। रोमन ने यह भी कहा था कि जो लोग पुनर्जन्म के संस्कारों में विश्वास नहीं करते उनका शीघ्र पतन होगा। आज ईसाई एवं मुस्लिम देशों में जिस प्रकार का संघर्ष दिख रहा है उसे देखकर यही लगता है कि अंत में सनातन धर्म ही जीवित बचेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि इस्लाम एवं ईसाई धर्म में पुनर्जन्म की अवधारणा पर विश्वास नहीं किया जाता। हंगरी की महिला ज्योतिषी बोरिस्का सिल्विगर ने कहा था कि एक दिन भारत की महिमा विश्व की शक्ति के रूप में प्रकट होगी, किंतु ऐसी स्थिति प्राप्त करने के लिए भारत को बहुत संघर्ष करना होगा। उन्होंने ये भी कहा था कि भारत में ही ईश्वरीय कल्कि अवतार का जन्म होगा, जो कलयुग की सारी बुराइयों को समाप्त करके सतयुग की स्थापना करेगा। बोरिस्का वो महिला हैं जिनकी एक भविष्यवाणी को लेकर तत्कालीन अंग्रेज अधिकारियों ने चुनौती दी थी। 1944 में बोरिस्का ने कहा था कि भारत शीघ्र ही अंग्रेजी शासन की दासता से मुक्त होगा। इसी पर अंग्रेज अधिकारियों ने कहा था कि उनकी ये बात कभी सत्य सिद्ध नहीं हो सकती, क्योंकि ब्रिटेन भारत को कभी भी स्वतंत्र नहीं करेगा। बोरिस्का ने कहा था कि भारत में कलयुग के घोर लक्षण सन 2000 तक दिखने लगेंगे और इसी के पश्चात भारत में युग परिवर्तन की प्रक्रिया आरंभ होगी। बहुत शीघ्र ही भारत में शांति युग की स्थापना होगी एवं सतयुग के काल में भारत में धर्म एवं आध्यात्म की प्रगति होगी, जो कि लंबे समय तक विद्यमान रहेगी। इसी के बाद भारत संसार का सबसे बड़ा आध्यात्मिक शक्ति संपन्न देश बन जाएगा। और अब आनंद आचार्य सुरेंद्रनाथ की भविष्यवाणी। पश्चिम बंगाल में जन्मे एवं नॉर्वे में बसने वाले प्रोफेसर आनंद आचार्य ने प्रथम एवं द्वितीय विश्व युद्ध की भविष्यवाणी बहुत पहले ही कर दी थी। 1910 में उन्होंने कहा था कि चार वर्ष पश्चात संसार के सभी लोगों को एक विश्व युद्ध लड़ना होगा, और वही हुआ भी। उस समय तो इन बातों पर किसी ने विश्वास नहीं किया, किंतु जब उनकी बात सत्य हुई तो उनसे भविष्य के बारे में ब्रिटेन के पत्रकारों ने प्रश्न किए। इसी के बाद उन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध की भविष्यवाणी भी की थी। प्रोफेसर सुरेंद्रनाथ ने कहा था कि द्वितीय विश्व युद्ध में क्षण भर में लाखों लोग काल के गाल में समा जाएंगे एवं जब 6 अगस्त 1945 में अमेरिका ने जापान के शहर नागासाकी पर परमाणु हमला किया तो लाखों लोगों की एक क्षण में मृत्यु हो गई थी। उनकी इसी भविष्यवाणी के कुछ समय पश्चात ही अर्थात उन्नीस सौ उनतालीस में जर्मनी द्वारा पोलैंड पर हमला किया गया था, जिसमें कई हजार लोगों की मृत्यु हुई थी। प्रोफेसर आनंद आचार्य सुरेंद्रनाथ ने तृतीय विश्व युद्ध के पश्चात भारत को संसार के सबसे शक्तिशाली देशों में स्थापित होने की भविष्यवाणी भी की है, जो कि हो सकता है कि तृतीय विश्व युद्ध के पश्चात सत्य सिद्ध हो जाए, क्योंकि कूटनीतिक दृष्टि से भी भारत किसी भी प्रकार से तृतीय विश्व युद्ध में भागीदार नहीं बनेगा।
तृतीय विश्व युद्ध में विश्व की लगभग 90 प्रतिशत जनसंख्या को भी समाप्त होते हुए देखा जा रहा है। कहा जा रहा है कि पृथ्वी पर मात्र 10 प्रतिशत लोग ही जीवित रहेंगे और इसी के पश्चात भारत में सतयुग का आरंभ होगा। तो ये था भारत के लिए भविष्यवाणी WEBSERIES का पहला भाग। आपको हमारा ये प्रयास कैसा लगा? अपनी राय आप हमारे व्हाट्सएप नंबर सात नौ शून्य पाँच चार एक चार नौ छः पाँच पर दे सकते हैं। बहुत शीघ्र ही भारत के लिए भविष्यवाणी WEBSERIES के दूसरे भाग में आपको कुछ नवीन एवं रोचक जानकारियां प्रदान करने का प्रयास करेंगे। तब तक के लिए हमें अनुमति प्रदान करें। धन्यवाद हमारा ये विशेष WEBSERIES का अवलोकन करने के लिए। बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं एक छोटे से अंतराल के बाद। धन्यवाद।